नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel HVS studies पे। तो दोस्तों, जैसे कि आप सबको पता ही है कि हमने MISSION NTPC 2020-21 की एक सीरीज़ स्टार्ट करी है, जिसकी हम तीसरी वीडियो डिस्कस कर रहे हैं। तो दोस्तों, अगर आपने इससे पहले की जो वीडियोस हैं अगर वो आपने मिस कर दी हैं तो उनका जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस सीरीज़ में हम हर ट्यूसडे, थर्सडे और सैटरडे को वीडियो डिस्कस करेंगे। हफ्ते में तीन दिन हम वीडियो डिस्कस करेंगे। इन वीडियोस में जो भी क्वेश्चंस होंगे उनके फुल एक्सप्लेनेशन आपको प्रोवाइड कराए जाएंगे। वैसे तो इस वीडियो में 25 क्वेश्चन होने वाले हैं, लेकिन अगर जो एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कराई जाएगी अगर हम उसको भी मिला लें तो इस वीडियो में आपको 50 से भी ज़्यादा क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो ये जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो रहेगी। इन वीडियोस का जो मेन फोकस होगा वो एनटीपीसी 2020 के एग्जाम के ऊपर रहने वाला है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगी। इसमें जो क्वेश्चंस हैं ये सभी रिपीटेड क्वेश्चंस हैं जो कि काफ़ी बार एग्जाम्स में पहले पूछे जा चुके हैं। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं हम अपनी वीडियो, देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। तो दोस्तों, हमारा पहला क्वेश्चन है, who is the current director general of Indian Council of Medical Research. तो आईसीएमआर जो होता है, जिसकी शॉर्ट फॉर्म होती है आईसीएमआर, इसके जो करंट डायरेक्टर जनरल हैं वो कौन चुने गए हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा डॉक्टर बलराम भार्गव। डॉक्टर बलराम भार्गव जो हैं इनको डायरेक्टर जनरल चुना गया है Indian Council of Medical Research का। अब डॉक्टर बलराम भार्गव जो हैं इनको एक अवार्ड से सम्मानित किया गया है जो कि रहेगा पद्मश्री। तो पद्मश्री अवार्ड जो है उससे सम्मानित किया गया है डॉक्टर बलराम भार्गव को। ये आपको याद रखना है। पद्मश्री जो होता है ये चौथे नंबर का सबसे बड़ा सिविलियन अवार्ड होता है इंडिया का, तो ये आपको याद रखना है। कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देख लेते हैं। अब दोस्तों, डॉक्टर बलराम भार्गव जो हैं ये जो है सेक्रेटरी भी हैं Indian Department of Health Research में। तो Indian Department of Health Research जो है उसके सेक्रेटरी भी हैं डॉक्टर बलराम भार्गव, और साथ ही साथ डायरेक्टर जनरल भी हैं Indian Council of Medical Research के। अब दोस्तों, इससे पहले ये क्या थे? तो इससे पहले ये एक प्रोफेसर थे एम्स में। एम्स के अंदर एक प्रोफेसर थे डॉक्टर बलराम भार्गव। आईसीएमआर जो है इसका हेडक्वार्टर पता होना चाहिए। तो आईसीएमआर जो है इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। यहाँ पर जो हमारा सेकंड ऑप्शन है वो है विनोद पॉल। तो विनोद पॉल जो है ये मेंबर है नीति आयोग के। नीति आयोग जो होती है उसके मेंबर है विनोद पॉल। जो हमारा थर्ड ऑप्शन है डॉक्टर सौम्या स्वामीनाथन। डॉक्टर सौम्या स्वामीनाथन जो है ये चीफ साइंटिस्ट हैं डब्ल्यू एच ओ की। तो ये भी आपको पता होना चाहिए। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन जो है उसकी जो चीफ साइंटिस्ट हैं वो है डॉक्टर सौम्या स्वामीनाथन। चौथा हमारा ऑप्शन होता है डॉक्टर हर्षवर्धन। तो डॉक्टर हर्षवर्धन कौन है? तो डॉक्टर हर्षवर्धन जो है ये मिनिस्टर हैं हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर के। तो health and family welfare minister कौन है इंडिया के? तो वो हो जाएंगे डॉक्टर हर्षवर्धन। तो काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहे। आगे बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ।
Calangute is famous for its beaches, in which of the following state this beach is situated. तो कैलंगुट बीच जो है, जो कि इंडिया का मोस्ट फेमस बीच है, वो इंडिया की कौन सी स्टेट में लोकेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा गोवा। तो गोवा स्टेट जो है इंडिया की, वहां पर एक सिटी है कैलंगुट, जो कि फेमस है बीचेस के लिए। कैलंगुट बीच के नाम से काफी फेमस है, काफी जाना जाता है इंडिया में कैलंगुट बीच को। कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं इसके ऊपर, वो देखते हैं। तो कैलंगुट जो है ये एक टाउन है गोवा का, ये आपको पता होना चाहिए। और कुछ फेमस चीज़ें जो हैं गोवा की वो भी आपको पता होनी चाहिए, जैसे कि कोला हो गया, वेगटर हो गया, अंजुना बीच हो गया, सेंट कैथेड्रल चर्च हो गया, मेडल हो गया और टेराखोल। ये कुछ और फेमस प्लेसेस हैं गोवा की जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए। सेंट कैथेड्रल चर्च हो गया और अंजुना बीच जो होता है, ये तो काफ़ी बार एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछा भी गया है इनके ऊपर, तो ये सब जो है ये इंपॉर्टेंट रहेंगे। अब अगर हम चीफ मिनिस्टर की बात करें, गोवा के चीफ मिनिस्टर कौन है, तो वो हो जाएंगे प्रमोद सावंत। प्रमोद सावंत। तो प्रमोद सावंत जो है ये करंट चीफ मिनिस्टर हैं गोवा स्टेट के। गोवा की कैपिटल जो है वो होती है पानाजी, तो गोवा की कैपिटल है पानाजी। तो ये आपको पता होना चाहिए। राज्यसभा में कितनी सीट है गोवा की, तो हो जाएगी एक। और अगर लोकसभा की बात करी जाए तो लोकसभा में दो सीट है गोवा की। अब दोस्तों गोवा के ऊपर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बनता है कि गोवा जो है ये इंडिया की सबसे छोटी स्टेट है एरिया में। अगर आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए कि इंडिया की सबसे छोटी स्टेट कौन सी है एरिया में, तो आपका आंसर हो जाएगा गोवा। और अगर आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए कि इंडिया की सबसे छोटी स्टेट कौन सी है पॉपुलेशन में, मतलब कौन सी स्टेट है इंडिया की जिसमें सबसे कम पॉपुलेशन है, तो आपका आंसर हो जाएगा सिक्किम। सिक्किम जो है वो पॉपुलेशन में सबसे छोटी स्टेट है इंडिया की। और अगर एरिया की बात करी जाए तो एरिया में हो जाएगी गोवा। गोवा के मैप से समझ लेते हैं हम। अब दोस्तों आपको मैप में जो है नीचे की साइड अरेबियन सी के पास आपको गोवा स्टेट दिख रही होगी, तो इसमें गोवा की कैपिटल आपको दिख रही है। गोवा की जो कैपिटल है वो है पानाजी, तो ये आपको पता रखनी है। अब इससे एग्जाम में क्वेश्चन क्या पूछा जाता है, मैप से रिलेटेड एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि गोवा स्टेट जो है ये अपनी जो बाउंड्री शेयर करती है वो कितनी स्टेट के साथ शेयर करती है, तो आपका आंसर हो जाएगा दो। गोवा जो है ये अपनी बाउंड्री दो स्टेट्स के साथ शेयर करती है, एक तो हो जाएगी महाराष्ट्र और दूसरी हो जाएगी कर्नाटका। तो कर्नाटका और महाराष्ट्र स्टेट जो है इन दोनों से शेयर करती है गोवा अपनी बाउंड्री। तो ये आपको याद रखना है कि कर्नाटका और महाराष्ट्र जो है दो स्टेट्स हैं जिनसे गोवा अपनी बाउंड्री शेयर करती है। एक साइड जो है अरेबियन सी आता है गोवा के और दूसरी साइड आती है महाराष्ट्र और कर्नाटका। बस आपको इतनी बात याद रखनी है और जो बाकी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कराई गई थी क्वेश्चंस में वो आपको याद रखनी है। आगे बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। Which of the following country is not a part of G seven group. तो दोस्तों इनमें से कौन सी कंट्री है जो कि जी सेवन ग्रुप का पार्ट नहीं है, तो हमारा आंसर हो जाएगा चाइना। चाइना जो है ये पार्ट नहीं है जी सेवन ग्रुप का। जी सेवन ग्रुप जो है ये मेन ग्रुप्स में आता है कंट्री के, तो ये आपको याद रखना है। कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट्स देखते हैं इसके ऊपर।
तो जी सेवन कंट्रीज कौन कौन सी हैं? तो वो हो जाएंगी Canada, France, Germany, Italy, Japan, United Kingdom और यूएस। तो ये सात कंट्रीज हैं जो कि मेंबर हैं जी सेवन ग्रुप का। जी सेवन की फुल फॉर्म होती है ग्रुप ऑफ सेवन। तो ये भी पूछी जाती है, ग्रुप ऑफ सेवन जो है ये फुल फॉर्म होती है जी सेवन की। अब आपको दोस्तों ट्रिक बता देता हूं मैं, जी सेवन कंट्रीज याद रखने की एक ट्रिक है जो कि आपको याद रखना है, drink juice with G F। तो ये जो ट्रिक है ये आपको याद रखनी है। इसमें drink juice with G F जो है ये आपको याद रखना है। इसमें जो जूस आता है, जूस और जो जी एफ वर्ड आया है, इनसे जो है आपको सेवन कंट्रीज याद रखनी है। जूस का जो पहला जी आता है वो होता है जापान, यू हो गया यूएसए, आई से हो गया इटली, सी से हो गया कनाडा, ई से हो गया इंग्लैंड, जी एफ का जो जी है उससे हो गया जर्मनी और एफ से हो गया फ्रांस। तो ये तरीका है सातों कंट्रियों के नाम याद रखने का। तो बस आपको ये ट्रिक याद रखनी है कि ड्रिंक जूस विद जी एफ। तो ड्रिंक जूस विद जी एफ से आपको कंट्रीज जो है इनके सातों के नाम याद रहेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे जो बात हुई है वो ही है चाइना कंट्री की। तो चाइना को हम मैप के थ्रू समझ लेते हैं एक बार। तो दोस्तों ये जो ब्राउन एरिया में दिख रही है ये है चाइना। अब अगर हम चाइना कंट्री की बात करें तो चाइना की कैपिटल आपको दिख रही है बीजिंग। बीजिंग जो है ये चाइना की कैपिटल है। और अगर चाइना की रिवर की बात करी जाए तो यांगसे रिवर और येलो रिवर, ये जो है ये दोनों मेन रिवर्स हैं जो कि फ्लो करती हैं चाइना में। एक आपसे एग्जाम में क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट पूछा जाएगा कि जो पार्ट इंडिया के साथ शेयर करती है चाइना उसको क्या कहा जाता है। तो ये जो लाइन होती है इसको, इसका क्या नाम होता है? तो इंडिया और चाइना के बीच में जो लाइन डिवाइड करती है उसको बोला जाता है मैकमोहन लाइन। तो इंडिया और चाइना को डिवाइड करने वाली लाइन है मैकमोहन लाइन। आपको ये याद रखना है, काफ़ी बार एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछा जाता है। और अगर पाकिस्तान की बात करें तो जो पाकिस्तान से ये लाइन डिवाइड करता है इंडिया और पाकिस्तान को, उसको क्या कहा जाता है? तो उसको कहा जाता है Radcliffe line. Radcliffe line जो है ये एक बाउंड्री लाइन है इंडिया और पाकिस्तान के बीच में, जो कि इंडिया और पाकिस्तान को डिवाइड करती है। और अगर एक्शन लाइन की बात करी जाए तो इंडिया और पाकिस्तान के बीच जो एक्शन लाइन है उसका नाम है एलओसी, लाइन ऑफ कंट्रोल। और जो इंडिया और चाइना के बीच में लाइन है उसका क्या नाम है? तो वो हो जाएगी LAC, line of actual control. बस आपको इतनी बात याद रखनी है चाइना से रिलेटेड। आगे बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। Which among the following was the author of the book Kamayani? तो कामायनी जो बुक है उसके ऑथर कौन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा जयशंकर प्रसाद। जयशंकर प्रसाद जो हैं ये ऑथर हैं कामायनी बुक के। तो ये जो है ये एक पुरानी बुक है, इसके ऊपर भी काफ़ी बार एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछा जाता है, काफ़ी फेमस बुक है, पहले काफ़ी चर्चा में रही थी। तो आगे बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। Which of the following disease is also known as dum dum fever? तो इनमें से कौन सी डिसीज है जिसको कि डमडम फीवर के नाम से भी जाना जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा काला अजर। तो दोस्तों काला अजर बीमारी जो होती है इसको डमडम फीवर के नाम से भी जाना जाता है। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है, डिजीज के ऊपर काफ़ी बार एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो जो डिजीज होता है ये भी एक साइंस का काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है जिसपे कि ज़्यादातर आपको एग्जाम में क्वेश्चन ज़रूर मिलेंगे। तो इसके ऊपर हमने एक सेपरेट वीडियो बना दी है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां जाके आप डिसीज की पूरी वीडियो देख सकते हैं जिसमें कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको प्रोवाइड कराए गए हैं। तो कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं इस क्वेश्चन से, तो वो हो जाएगी। अब दोस्तों जो ये हम बात कर रहे हैं काला अजर की, ये किससे होता है? तो ये एक प्रोटोजोअन पैरासाइट होता है, उसकी वजह से होता है काला अजर बीमारी। तो ये आपको पता होना चाहिए, जिसको कि दमदम फीवर भी कहते हैं। और ये हमारे बॉडी के कौन से पार्ट को अफेक्ट करता है? तो हमारे इंटरनल ऑर्गन्स जो होते हैं उनको अफेक्ट करता है काला अजर। बाकी जो पर्टिकुलरली जो ये अफेक्ट करता है वो करता है लीवर को। एक स्प्लिन जो होता है उसको भी अफेक्ट करता है, हमारा बोन मैरो जो होता है उसको अफेक्ट करता है, और जो लिम्फ नोड्स होती हैं उनको भी अफेक्ट करता है काला असर। तो ये कुछ पार्ट्स होते हैं हमारी बॉडी के जिनको कि मेनली अफेक्ट करता है काला अजर। तो ये आपको याद रखना है। पर्टिकुलरली अगर बात करी जाए तो लीवर को मेनली अफेक्ट करता है काला अजर। अगर पहले ओरल ड्रग की बात करी जाए कि वो कौन सा था जो कि ट्रीटमेंट के लिए यूज करा गया था काला अजर के, तो वो हो जाएगा मिल्टेफोसिन। मिल्टेफोसिन जो है ये पहला ओरल ड्रग था जो कि यूज करा गया था ट्रीटमेंट के लिए काला अजर को। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो गई जो कि आपको याद रखने हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा। In 2020 which of the following players has been conferred with the Padma Bhushan award? Most important question है। तो 2020 में इनमें से कौन से प्लेयर को पद्म भूषण अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा पीवी सिंधु। पीवी सिंधु जो हैं ये इनको 2020 में पद्म भूषण अवार्ड से सम्मानित किया गया है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है आपके एग्जाम्स के लिए। तो इसके ऊपर जो कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट्स पूछे जाते हैं उनको भी एक बार देख लेते हैं, तो वो हो जाएंगे। अब दोस्तों पद्म अवार्ड जो होते हैं इनको तीन कैटेगरी में बांटा गया, जो कि होते हैं पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री। जो पद्म अवार्ड्स होते हैं ये तीन कैटेगरी में डिवाइडेड होते हैं, जो कि होते हैं पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री। अब ये जो अवार्ड अनाउंस होते हैं ये कब होते हैं? तो ये अनाउंस होते हैं रिपब्लिक डे पे। तो हर साल रिपब्लिक डे पे अनाउंस किए जाते हैं ये अवार्ड्स। इस साल जो प्रेसिडेंट है उन्होंने 141 अवार्ड्स को अप्रूव करा है, जो कि हो जाएंगे जिसमें कि सात जो है वो पद्म विभूषण अवार्ड्स हैं, सोलह जो हैं वो पद्म भूषण अवार्ड्स हैं और 118 पद्मश्री अवार्ड्स हैं। पद्म भूषण जो होता है ये थर्ड हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड होता है कंट्री का। तो इंडिया का जो है तीसरे नंबर का सबसे बड़ा सिविलियन अवार्ड जो है वो है पद्म भूषण। अगर सारे अवार्ड्स की बात करी जाए तो जो फर्स्ट हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है इंडिया का वो कौन सा है? तो वो हो जाएगा भारत रत्न। भारत रत्न जो है ये हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है इंडिया का। दूसरे नंबर पे आता है पद्म विभूषण। पद्म विभूषण जो है ये दूसरे नंबर का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है।
और जो पद्म भूषण आता है वो तीसरे नंबर का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है और जो पद्मश्री होता है वो चौथे नंबर का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है। तो ये आपको याद रखना है, ये जो ये जो अवार्ड्स होते हैं इनके ऊपर भी काफ़ी बार एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसलिए इसकी जो सेपरेट वीडियो है हम आपको उसको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा देंगे। तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके जो पद्म अवार्ड्स होते हैं या फिर भारत रत्न जो होता है उससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उनकी जो डिटेल्स होगी वो आपको उसमें मिल जाएगी। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हमारा, in which of the following Indian state did the Moplah rebellion of 1921 took place. तो दोस्तों इनमें से कौन सी स्टेट है जिसमें कि मोपला रिबेलियन जो हुआ था 1921 में वो हुआ था? तो हमारा आंसर हो जाएगा केरला। तो केरला स्टेट जो है उसमें हुआ था मोपला रिबेलियन 1921 में। तो ये आपको याद रखना है। अब अगर हम यहाँ देखें तो यहाँ पे बात हुई है केरला स्टेट की। तो केरला स्टेट जो है इसके मैप के थ्रू इसको समझते हैं एक बार। तो दोस्तों आपको जो रेड एरिया में दिख रही है ये है केरला स्टेट। तो इसके ऊपर क्या एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो दोस्तों केरला स्टेट जो है इसकी कैपिटल क्या होती है ये आपको पता होनी चाहिए। तो दोस्तों केरला की जो कैपिटल है वो हो जाएगी तिरुवनंतपुरम। तिरुवनंतपुरम जो है ये कैपिटल है केरला स्टेट की, ये आपको पता होनी चाहिए। केरला के करंट चीफ मिनिस्टर कौन है? तो केरला जो स्टेट है उसके करंट चीफ मिनिस्टर हैं पी विजयन। पी विजयन जो है ये करंट चीफ मिनिस्टर हैं केरला स्टेट के। और अगर गवर्नर की बात करी जाए तो आरिफ मोहम्मद खान, आरिफ मोहम्मद खान जो है ये करंट गवर्नर हैं केरला स्टेट के। अब दोस्तों केरला स्टेट से एक और क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है कि केरला स्टेट जो है ये इंडिया की कितनी स्टेट से अपनी बाउंड्री शेयर करती है। तो आपका आंसर हो जाएगा दो। दो स्टेट्स हैं जिनसे कि केरला जो है अपनी बाउंड्री शेयर करती है। तो वो कौन कौन सी स्टेट हो जाएंगी? तो दोस्तों एक तो हो जाएगी कर्नाटका, कर्नाटका स्टेट जो है उससे शेयर करती है केरला अपनी बाउंड्री, और दूसरी हो जाएगी तमिलनाडु। तो ये दो स्टेट्स हैं जिनसे केरला जो है वो अपनी बाउंड्री शेयर करती है। अब दोस्तों मैप के लेफ्ट साइड में आपको ये जो डॉटेड पॉइंट्स दिख रहे हैं ये क्या है? तो ये होता है लक्षद्वीप आइलैंड। तो ये आपको पता होना चाहिए, लेफ्ट में जो है केरला के पास आता है लक्षद्वीप आइलैंड, और अगर तमिलनाडु की साइड चलें तो इस साइड आता है अंडमान एंड निकोबार आइलैंड। तो ये जो है ये होता है अंडमान एंड निकोबार आइलैंड। तो ये आपको पता होनी चाहिए। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हमारा, बमला या फिर Bomdila pass is located in. तो दोस्तों बॉमडिला पास जो है ये कहाँ पे लोकेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश जो स्टेट है इंडिया की वहाँ पे लोकेटेड है बॉमडिला पास। कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देख लेते हैं। अब दोस्तों बॉमडिला पास जो है ये लोकेटेड है तवांग डिस्ट्रिक्ट में, अरुणाचल प्रदेश में। ये जो है ये कनेक्ट करता है इंडिया और चाइना को। तो ये आपको पता होना चाहिए कि ये जो पास है ये कौन कौन सी कंट्री के अराउंड है। तो ये इंडिया और चाइना के बीच में जो है एक पास है जो कि कनेक्ट करता है इंडिया और चाइना को। तो ये आपको ज़रूर याद रखना है। अब ये जो पास है इसके थ्रू जो है चाइनीज़ आर्मी जो है वो घुसी थी इंडिया में 1962 इंडिया चाइना वार में। तो ये भी आपको याद रखना है, काफ़ी बार एग्जाम्स में ये भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है। तो बस आपको ये याद रखना है कि बॉमडिला पास जो है ये इंडिया और चाइना के बीच का पास है और 1962 में चाइना जो है वो घुसा था इसी पास के थ्रू।
और ये कौन सी स्टेट में है? तो ये है अरुणाचल प्रदेश स्टेट में। अब यहाँ पर अगर हम देखें तो यहाँ बात हुई है अरुणाचल प्रदेश स्टेट की। तो अरुणाचल प्रदेश स्टेट जो है उसको मैप देख लेते हैं एक बार। तो दोस्तों आपको ऑरेंज एरिया में अरुणाचल प्रदेश स्टेट जो है ये दिख रही है। अब जो अरुणाचल प्रदेश स्टेट है इसकी आपको कैपिटल दिख रही है ईटानगर। तो ईटानगर जो है ये कैपिटल है अरुणाचल प्रदेश स्टेट की। अब दोस्तों यहाँ से एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में कि अरुणाचल प्रदेश स्टेट जो है ये अपनी इंटरनेशनल बाउंड्री कौन कौन सी कंट्रियों के साथ शेयर करती है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आपका आंसर हो जाएगा तीन कंट्री हैं जिनसे कि अरुणाचल प्रदेश अपनी बाउंड्री शेयर करती है। पहली हो जाएगी म्यांमार, ये जो पार्ट है ये कंट्री के साथ शेयर करा जाता है म्यांमार के। दूसरी हो जाएगी भूटान, भूटान के साथ शेयर होती है बाउंड्री अरुणाचल प्रदेश की। और जो तीसरी कंट्री हो जाएगी वो हो जाएगी चाइना। तो चाइना कंट्री जो है उसके साथ भी बाउंड्री शेयर होती है अरुणाचल प्रदेश की। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, ये आपको पता होना चाहिए। अब अगर नेशनल बाउंड्री की बात करी जाए कि नेशनल बाउंड्री कौन कौन सी है जिनसे अरुणाचल प्रदेश की बाउंड्री जो है वो शेयर होती है, तो हमारा आंसर हो जाएगा एक तो असम, असम स्टेट जो है उससे शेयर होती है अरुणाचल प्रदेश की बाउंड्री, और एक हो जाएगी नागालैंड। नागालैंड और असम जो है दो स्टेट्स हैं इंडिया की जिनसे अरुणाचल प्रदेश की नेशनल बाउंड्री शेयर होती है। तो ये आपको याद रखना है, ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं अरुणाचल प्रदेश स्टेट से। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हमारा, Which among the following is known as the designer of Indian national flag? Most important question हो गया। इंडियन नेशनल फ्लैग जो है, हमारा भारतीय झंडा जो है उसको किसने डिजाइन करा है? तो हमारा आंसर हो जाएगा पिंगली वेंकैया। पिंगली वेंकैया जो हैं ये डिजाइनर हैं हमारे इंडियन नेशनल फ्लैग के। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ज़्यादातर आपको आंसर पता ही होगा, काफ़ी बार ये एग्जाम में पूछा भी गया है। अब कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देख लेते हैं। तो दोस्तों अभी जो हमारा करंट वर्जन है इंडियन नेशनल फ्लैग का, वो हमने अडॉप्ट करा था कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में, जो कि हुई थी 22 जुलाई 1947 में। तो अगर आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए कि हमारा जो इंडियन नेशनल फ्लैग है ये कब अडॉप्ट करा गया था, ये काफ़ी बार पूछा जाता है, तो आपका आंसर हो जाएगा 22 जुलाई 1947 में। तो 22 जुलाई 1947 में जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली हुई थी उसमें अडॉप्ट करा गया था हमारा इंडियन नेशनल फ्लैग, ये आपको याद रखना है। अगर प्रपोर्शन की बात करी जाए, रेशियो पूछा जाए कि इंडियन नेशनल फ्लैग जो है उसका रेशियो क्या है, तो लेंथ और ब्रेथ का जो रेशियो है इंडियन नेशनल फ्लैग का वो है थ्री इज टू वन। तो लेंथ जो है वो होगी थ्री, तो ब्रेथ हो जाएगी two, three is to two जो है ये रेशियो रहेगा लेंथ और ब्रेथ का इंडियन नेशनल फ्लैग का। तो ये आपको याद रखना है। और एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी बनता है कि करंटली कर्नाटका खादी ग्रामोदय संयुक्ता सघा ये जो है ये सिर्फ एक इकलौती इंडिया की यूनिट है जो कि ऑथराइज है बनाने के लिए, सप्लाई करने के लिए इंडियन नेशनल फ्लैग को। तो दोस्तों ये जो है ये सिर्फ इकलौती यूनिट है इंडिया में जो कि ऑथराइज है, मैन्युफैक्चर कर सकती है, बना सकती है या फिर सप्लाई कर सकती है इंडियन नेशनल फ्लैग को, और किसी के पास अथॉरिटी नहीं है इंडियन नेशनल फ्लैग को बनाने की। तो ये आपको याद रखना है, ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है। ये जो नाम है ये आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो कर्नाटका खादी ग्रामोद्योग संयुक्ता सागा ये जो है ये इकलौती मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है इंडिया की। आगे देखते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। The Panchsheel treaty was signed in which of the following year. तो पंचशील ट्रिटी जो थी ये कौन से साल में साइन करी गई थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी काफी बार एग्जाम्स में पूछा जाता है। तो हमारा आंसर हो जाएगा 1954। तो पंचशील ट्रिटी जो है ये साइन करी गई थी 1954 में। किस किस के बीच में साइन करी गई थी? तो कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट्स देख लेते हैं इसके ऊपर, तो वो हो जाएंगे। जो पंचशील ट्रिटी है इसको और किस नाम से जाना जाता है? तो इसको five principle of peaceful existence, five principles of peaceful existence के नाम से भी जाना जाता है, ये आपको याद रखना है। और ये साइन जो करी गई थी ये किस किस के बीच में करी गई थी? तो इंडिया और चाइना जो कंट्री है इन दोनों के बीच में साइन करी गई थी पंचशील ट्रिटी। और ये कब साइन करी गई थी? तो ये साइन करी गई थी 1954 में। ईयर भी याद रखना है आपको, 1954 में साइन करी गई थी। और कौन-कौन सी कंट्री के बीच में? इंडिया और चाइना के बीच में। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जो कि आपको याद रखने हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, who is the current head of Bhabha atomic research centre. तो भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर जो है इसके करंट हेड कौन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा अजीत कुमार मोहंती। तो अजीत कुमार मोहंती जो है ये करंट हेड हैं भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर के। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखते हैं। अब दोस्तों भाभा एटॉमिक सेंटर की बात हुई है यहाँ पे, तो भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर जो है इसका हेडक्वार्टर है ट्रॉम्बे मुंबई में, जो कि है महाराष्ट्र में। ये स्टेब्लिश हुआ था 3 जनवरी 1954 में। ये याद रखना है आपको। इस, इसके फाउंडर कौन है? तो एच जे भाभा जो हैं ये फाउंडर थे भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर के। अब यहाँ जो हमारा पहला ऑप्शन है वो है अरविंद सक्सेना। तो अरविंद सक्सेना कौन है? तो ये जो है ये हेड है यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन के। तो यूपीएससी जो है उसके जो हेड हैं करंट वो हैं अरविंद सक्सेना। जी सतीश रेड्डी जो है ये करंट हेड हैं defence research and development organisation. काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। डीआरडीओ जो है उसके करंट हेड हैं जी सतीश रेड्डी। के सिवान कौन है? तो के सिवान जो है ये करंट हेड हैं इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के। तो इसरो जो है उसके करंट हेड हो जाएंगे के सिवान। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बनते हैं जो कि आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हमारा, Which of the following device is used to measure the altitude and velocity of cloud? तो इनमें से कौन सी डिवाइस है जो कि यूज़ करी जाती है मेजर करने के लिए एल्टीट्यूड वेलोसिटी क्लाउड्स की? तो हमारा आंसर हो जाएगा नेफोस्कोप। नेफोस्कोप जो है ये एक डिवाइस होती है जो कि मेनली यूज़ करी जाती है मेजर करने के लिए एल्टीट्यूड और वेलोसिटी क्लाउड्स की। अब कुछ फैक्ट्स देखते हैं इसके ऊपर। और दोस्तों यहाँ पर बात हुई है हाइग्रोमीटर की, तो हाइग्रोमीटर जो होता है ये एक डिवाइस होता है जो कि मेजर करने के लिए यूज़ करा जाता है ह्यूमिडिटी को। पेडोमीटर जो होता है ये एक डिवाइस होती है जो कि यूज़ करी जाती है count steps of a person. तो जो एक पर्सन है वो कितने कदम चल रहा है उसको नापने के लिए पेडोमीटर जो डिवाइस है इसका प्रयोग किया जाता है। ग्लूकोमीटर, तो ग्लूकोमीटर जो होता है ये किस लिए यूज़ करा जाता है? तो ये यूज़ करा जाता है मेज़र करने के लिए ग्लूकोज लेवल ब्लड में। तो हमारा जो खून होता है उसमें लेवल जो होता है ग्लूकोज का उसको मेज़र करने के लिए यूज़ किया जाता है ग्लूकोमीटर। तो दोस्तों डिवाइस के ऊपर काफ़ी बार एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये जो साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं ये इंपॉर्टेंट रहते हैं आपके एग्जाम्स के लिए। तो इनके ऊपर हमने एक सेपरेट वीडियो बना दी है जो कि इंपॉर्टेंट रहेगी आपके एग्जाम्स के लिए। आप हमारे डिस्क्रिप्शन में जाके उस वीडियो को देख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। Which organisation does not have its headquarter in Geneva Switzerland? तो दोस्तों ये जो नीचे चार ऑर्गेनाइजेशंस दी हुई हैं इनमें से कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है जिसका हेडक्वार्टर जिनेवा स्विट्जरलैंड में नहीं है? तो हमारा आंसर हो जाएगा यूनेस्को। तो दोस्तों यूनेस्को ऑर्गेनाइजेशन जो है इसका जो हेडक्वार्टर है वो जिनेवा स्विट्जरलैंड में नहीं है, ये आपको पता होना चाहिए। बाकी जो तीनों ऑर्गेनाइजेशंस हैं, United Nations Human Rights Organisation इसका हेडक्वार्टर है जिनेवा स्विट्जरलैंड में, World Health Organization W H O इसका हेडक्वार्टर है जिनेवा स्विट्जरलैंड में, I L O International Labour Organisation इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो इसका भी हेडक्वार्टर है जिनेवा स्विट्जरलैंड में। अब कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स की बात करी जाए तो वो देखते हैं। यूनेस्को की फुल फॉर्म होती है United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation, जिसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो इसका हेडक्वार्टर है पेरिस फ्रांस में। यूनेस्को का हेडक्वार्टर हो गया पेरिस फ्रांस में। बाकी तीनों ऑर्गेनाइजेशंस जो हैं इनका हेडक्वार्टर हो गया जिनेवा स्विट्जरलैंड में। यूनेस्को जो है ये स्टैब्लिश हुई थी 16 नवंबर 1945 में। इसके डायरेक्टर जनरल कौन है? तो इसके डायरेक्टर जनरल हैं ऑड्रे अजोले। ऑड्रे अजोले जो है ये करंट डायरेक्टर जनरल हैं यूनेस्को ऑर्गेनाइजेशन के। अगर हम United Nations Human Right Organisation के हेड की बात करें तो वो है मिचेल बैटलेट। तो मिचेल बैटलेट जो है ये करंट हेड हैं United Nation Human Rights Organisation की। डब्ल्यू एच ओ के हेड कौन है? तो हो जाएंगे टेड्रस एडोनॉम। टेड्रस एडोनॉम जो है ये करंट हेड हैं वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के। I L O जो है इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, उसके करंट हेड कौन है? तो गाय राइडर जो है ये करंट हेड हैं इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हमारा।
In which of the following cities the central office of Reserve Bank was initially established? तो दोस्तों रिजर्व बैंक जो है उसका जो हेडक्वार्टर था, सबसे पहले जो सेंट्रल ऑफिस जो था, जो लॉन्च करा गया था रिजर्व बैंक का, वो कौन सी सिटी में लॉन्च करा गया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा कोलकाता। तो दोस्तों कोलकाता जो है इसमें सबसे पहले स्टैब्लिश करा गया था सेंट्रल ऑफिस रिजर्व बैंक का। तो ये आपको याद रखना है। कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देख लेते हैं रिजर्व बैंक के ऊपर। तो दोस्तों ये जो इनिशियली स्टैब्लिश करा गया था, ये स्टैब्लिश करा गया था कैलकाटा में, क्योंकि पहले जो है कोलकाता को कैलकाटा के नाम से जाना जाता था और इसके बाद ये परमानेंटली मूव कर दिया गया था मुंबई को। मुंबई में ट्रांसफ़र हो गया था रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का हेडक्वार्टर, जो कि अभी परमानेंटली जो है ये है मुंबई में। और ये कब ट्रांसफ़र करा गया था? तो ये करा गया था 1937 में। तो ये आपको याद रखना, रिजर्व बैंक जो है ये कब स्टैब्लिश हुआ था? तो ये स्टैब्लिश हुआ था 1 अप्रैल 1935 में। तो 1 अप्रैल 1935 में जब ये स्टैब्लिश हुआ था रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, जब इसका हेडक्वार्टर था कैलकाटा में, उसके बाद 1937 में इसके हेडक्वार्टर को शिफ्ट कर दिया गया था मुंबई महाराष्ट्र में। तो ये आपको याद रखना है। करंट गवर्नर कौन है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के? तो वो हो जाएंगे शक्तिकांत दास। शक्तिकांत दास जो है ये करंट गवर्नर है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के। अगर पहले गवर्नर की बात करी जाए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के, तो वो हो जाएंगे sir Osborne Smith. Sir Osborne Smith जो है ये पहले गवर्नर थे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के। अगर इंडियन गवर्नर की बात करी जाए कि पहले इंडियन गवर्नर कौन थे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के, तो वो हो जाएंगे C D Deshmukh. C D Deshmukh जो थे ये पहले इंडियन गवर्नर थे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के। तो ये आपको याद रखने हैं, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हमारा। According to a study by NASA, what was the first molecular formed in space? तो दोस्तों नासा ने जो स्टडी करी है उसके मुताबिक जो पहला मॉलिक्यूल फॉर्म हुआ था स्पेस में वो कौन सा था? तो हमारा आंसर हो जाएगा helium hydride ion. Helium hydride ion जो था ये पहले मॉलिक्यूल्स थे जो कि बने थे स्पेस में नासा की स्टडी के मुताबिक। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हमारा। Some images in computer are store in PNG format, PNG stands for. तो दोस्तों हमारी जो इमेजेस होती हैं कंप्यूटर में वो पीएनजी फॉर्मेट में भी सेव होती हैं। तो जो पीएनजी होता है उसकी फुल फॉर्म क्या होती है? तो हमारा आंसर हो जाएगा portable network graphics. Portable network graphics जो होती है ये फुल फॉर्म होती है पीएनजी की। और भी कुछ फॉर्मेट्स होते हैं तो उनके बारे में भी आपको पता होना चाहिए, वो देख लेते हैं। जैसे कि जेपीईजी होती है, जेपीईजी या फिर जेपीजी जो होती है इसकी फुल फॉर्म होती है जॉइंट फोटोग्राफिक एक्सपर्ट ग्रुप, तो ये आपको पता होना चाहिए। जीआईएफ जो होती है इसकी फुल फॉर्म होती है ग्राफिक्स इंटरचेंज फॉर्मेट। पीडीएफ जो होती है उसकी फुल फॉर्म होती है पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट। एएनआई जो होती है उसकी फुल फॉर्म होती है एनिमेटेड कर्सर। एचटीएमएल जो होती है इसकी फुल फॉर्म होती है हाइपरटेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फुल फॉर्म्स होती हैं जो कि आपको पता होनी चाहिए, सभी कंप्यूटर से रिलेटेड हैं तो ये भी एग्जाम में पूछी जाती हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हमारा।
Recently which Indian company became the fortieth most valuable company in the world? तो दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, करंट अफेयर का काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। तो इंडिया की कौन सी कंपनी है जो कि फोर्टीथ मोस्ट वैल्यूएबल कंपनी बन गई है दुनिया की? तो हमारा आंसर हो जाएगा रिलायंस इंडस्ट्री। तो दोस्तों रिलायंस इंडस्ट्री जो है ये इंडियन कंपनी है जो कि फोर्टीथ मोस्ट वैल्यूएबल कंपनी बन गई है पूरी दुनिया की। चालीसवीं सबसे ज़्यादा वैल्यू जो है कंपनी की वो है रिलायंस इंडस्ट्री की। अब इसके ऊपर कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखते हैं। तो दोस्तों रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड जो है इसका हेडक्वार्टर पूछा जाता है। रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड का हेडक्वार्टर है मुंबई महाराष्ट्र में। इसके करंट सीईओ है मुकेश अंबानी। इसके फाउंडर हैं धीरूभाई अंबानी। इस्टेब्लिशमेंट हुई थी 8 मई 1973 में। टाटा ग्रुप जो है उसकी बात हुई है तो टाटा ग्रुप के करंट चेयरमैन है एन चंद्रशेखरन। एन चंद्रशेखरन जो है ये करंट चेयरमैन है टाटा ग्रुप्स के। इन्फोसिस जो है उसके चेयरमैन कौन है? तो नारायण मूर्ति जो है ये करंट चेयरमैन है इन्फोसिस कंपनी के। महिंद्रा जो है उसकी चेयरमैन कौन है? तो आनंद महिंद्रा जो है ये करंट चेयरमैन है महिंद्रा ग्रुप के। तो ये जो है इनके बारे में आपको पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा। Recently India America and which company has taken decision to develop a 5G technique. तो दोस्तों अभी हाल ही में इंडिया अमेरिका और कौन सी कंट्री ने मिलकर एक डिसीजन लिया है कि ये काम करेंगे 5G technique पे। तो ये भी करंट अफेयर का एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है। तो हमारा आंसर हो जाएगा इसराइल। तो इसराइल, इंडिया और अमेरिका जो है ये तीनों मिलके डेवलप करने वाले हैं 5G technique को। तो ये आपको याद रखना है। अब दोस्तों यहाँ पे बात हुई है इसराइल कंट्री की, तो इसराइल को मैप के थ्रू समझते हैं। अब दोस्तों आपको मैप में दिख रही है जो ऑरेंज पार्ट में है ये है इसराइल कंट्री। तो इसराइल कंट्री जो है इसका आपको पता होना चाहिए कि ऑरेंज पार्ट जो है ये इसराइल कंट्री का है। इसराइल की जो कैपिटल होती है वो पता होनी चाहिए। तो जेरूसलेम जो है ये कैपिटल है इसराइल कंट्री की। अगर प्राइम मिनिस्टर की बात करी जाए तो बेंजामिन नेतन्याहू जो हैं ये करंट प्राइम मिनिस्टर हैं इसराइल कंट्री के। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और पूछा जाता है इसराइल कंट्री से कि इसराइल कंट्री जो है उसकी जो पार्लियामेंट है उसको किस नाम से जाना जाता है। तो इसराइल कंट्री जो है उसकी पार्लियामेंट को नाम से जाना जाता है Knesset, K N E S S E T. तो नेसेट जो है ये पार्लियामेंट का नाम है इसराइल की। ये क्वेश्चन काफ़ी बार एग्जाम्स में पूछा गया है तो आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हमारा। Recently which state government has launched the biggest piggery mission of India. तो अभी हाल ही में इंडिया की कौन सी स्टेट है जिन्होंने हाल ही में अभी इंडिया का सबसे बड़ा पिगरी मिशन जो है वो लॉन्च करा है? तो हमारा आंसर हो जाएगा मेघालय स्टेट जो है इंडिया की, इन्होंने सबसे बड़ा पिगरी मिशन लॉन्च करा है इंडिया का। तो इसके कुछ फैक्ट्स देखते हैं।
ये जो मिशन है इसकी जो टोटल लागत है वो है 209 करोड़। 209 करोड़ जो है इस मिशन की टोटल लागत रहेगी। इसका जो टारगेट होगा वो ये होगा कि जो स्टॉप करा जाए इंपोर्ट 150 crore pork in coming three year. तो आने वाले तीन साल में जो 150 करोड़ रुपए का जो पोर्क बाहर से इंपोर्ट किया जाता है उस पर रोक लगाई जाए। इंडिया के अंदर जो है 150 करोड़ से भी ज़्यादा का पोर्क जो है वो इम्पोर्ट किया जाता है। इतनी ज़्यादा खपत है पोर्क की इंडिया में। पोर्क जो होता है ये क्या होता है? तो जो सुअर होता है उसका जो मांस होता है वो कहा जाता है पोर्क को। अब ये जो मिशन है ये किस लिए लॉन्च करा गया है? तो ये मिशन इसलिए लॉन्च करा गया है कि जो डिमांड है इंडिया में पोर्क की वो इंडिया के अंदर ही ख़त्म करी जाए। मतलब जो पोर जो पोर्क होगा उसकी जो मैन्युफैक्चरिंग होगी वो इंडिया में ही स्टार्ट होगी, इसलिए जो पिगरी मिशन है ये लॉन्च करा गया है, जिसमें कि जो सुअर होंगे उनकी जो पोएट्री होगी, उनकी जो देखभाल होगी वो पिगरी मिशन के तहत करी जाएगी और उससे जो पोर्क होगा वो बनाया जाएगा। तो इसलिए जो है ये मेन मिशन रहेगा पिगरी मिशन का। अब दोस्तों यहाँ पे बात हुई है मेघालय स्टेट की। तो मेघालय स्टेट जो है इंडिया की उसको मैप के थ्रू देख लेते हैं एक बार। तो दोस्तों ये जो आपको ऑरेंज एरिया में दिख रही है ये है मेघालय स्टेट। अब मेघालय स्टेट जो है इसकी कैपिटल क्या है? तो मेघालय की कैपिटल जो है ये है शिलोंग। तो ये आपको पता होनी चाहिए। मेघालय के ऊपर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि मेघालय जो है ये अपनी इंटरनेशनल बाउंड्री कौन सी कंट्री के साथ शेयर करती है? तो आपका आंसर हो जाएगा बांग्लादेश। बांग्लादेश कंट्री जो है इसके साथ शेयर करती है मेघालय अपनी बाउंड्री को। और अगर आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए कि मेघालय अपनी नेशनल बाउंड्री कौन सी स्टेट के साथ शेयर करती है, तो आपका आंसर हो जाएगा आसाम। आसाम स्टेट जो है उससे शेयर करती है मेघालय अपनी बाउंड्री और दूसरी तरफ शेयर करती है बांग्लादेश के साथ। तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, Which of the following Vedas has the mention of Saraswati river. तो इनमें से कौन सा वेदा है जिसमें कि सरस्वती रिवर के बारे में बताया गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा ऋग्वेद। ऋग्वेद जो है इनमें सरस्वती रिवर के बारे में बताया गया है, तो ये आपको पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, Lord Buddha's statue in Rajgir is in the middle of dash lake. तो लॉर्ड बुद्धा जो है उनका जो स्टैचू है राजगीर में वो कौन से लेक के बीच में है? तो हमारा आंसर हो जाएगा घोरा कटोरा। घोरा कटोरा जो है ये एक लेक है जिसके बीच में जो है लॉर्ड बुद्धा जो है उनका एक स्टैचू है। तो इसके बारे में कुछ एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन देखते हैं। तो दोस्तों बिहार के जो चीफ मिनिस्टर हैं नीतीश कुमार, उन्होंने अनवील करा था 70 फीट का टॉलेस्ट स्टैचू लॉर्ड बुद्धा का, जो कि है नालंदा डिस्ट्रिक्ट राजगीर में। तो जो सीएम नीतीश गडकरी हैं बिहार के, उन्होंने 70 फीट का जो टॉलेस्ट स्टैचू है लॉर्ड बुद्धा का वो अनवील करा था कहाँ पे? राजगीर में। और ये कब करा गया था? तो ये करा गया था 2018 में। कब करा गया था? 25 नवंबर 2018 को। तो ये आपको याद रखना है। और ये किससे बना हुआ है? तो ये बना हुआ है क्यूबिक फुट पिंक स्टोन से। तो क्यूबिक फुट पिंक स्टोन जो है उससे बना हुआ है लॉर्ड बुद्धा का स्टैचू, जो कि है राजगीर में। अब जो गोरा कोटकर लेक है ये एक नेचुरल लेक है जो कि है जो कि घिरा हुआ है पाँच हिल्स से। तो ये आपको पता होना चाहिए। इसके ऊपर भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है। गोरा कटोरा जो लेक है ये एक नेचुरल लेक हो गया जो कि घिरा हुआ है पाँच हिल्स से, तो ये आपको पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हमारा, Which game has seven players in each side. तो इनमें से कौन सा गेम है जिसमें कि सात प्लेयर्स होते हैं दोनों साइड पे? तो हमारा आंसर हो जाएगा वाटर पोलो और कबड्डी। वाटर पोलो और कबड्डी जो होते हैं ये दोनों गेम्स होते हैं जिनमें दोनों टीम में सात सात प्लेयर्स होते हैं दोनों साइड। कुछ क्वेश्चन देखते हैं इसके ऊपर। तो दोस्तों वाटर पोलो जो गेम होता है इसमें छह फील्ड प्लेयर्स होते हैं और एक होता है गोलकीपर। तो टोटल जो होते हैं सात प्लेयर्स होते हैं वाटर पोलो में। कबड्डी जो गेम होता है इसमें सात प्लेयर्स होते हैं दोनों टीम में। बास्केटबॉल जो होता है इसमें पाँच प्लेयर्स होते हैं दोनों टीम में, और जो बेसबॉल होता है इसमें नौ प्लेयर्स होते हैं दोनों टीम में। अगर खो खो की बात करी जाए तो खो खो में होते हैं बारह प्लेयर्स। तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हमारा, To which state is the Sua dance related. तो सुआ डांस जो है ये कौन सी स्टेट से रिलेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा छत्तीसगढ़। तो छत्तीसगढ़ जो स्टेट है इंडिया की उससे रिलेटेड है सुआ डांस। कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखते हैं। सुआ डांस जो है ये रिलेटेड है छत्तीसगढ़ स्टेट से और मध्य प्रदेश स्टेट में। तो छत्तीसगढ़ स्टेट में और मध्य प्रदेश स्टेट में परफॉर्म किया जाता है सुआ डांस। ये जो है ये एक फोक डांस है जो कि परफॉर्म करा जाता है एक्सक्लूसिवली वुमेन्स के द्वारा। तो जो औरतें होती हैं उनके द्वारा परफॉर्म किया जाता है इस डांस को। ये जो होता है ये परफॉर्म किया जाता है गौरा मैरिज में। जो गौरा मैरिज होती है उसका जो ये एक त्यौहार होता है उसमें परफॉर्म किया जाता है इस डांस को। और जो सुआ डांस होता है इसको और किस नाम से जाना जाता है? तो इसको पैरट डांस के नाम से भी जाना जाता है। तो ये आपको पता होना चाहिए। अब दोस्तों डांसेज जो होते हैं, जो स्टेट डांसेज होते हैं, इनके ऊपर काफ़ी बार एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इसकी जो एक सेपरेट वीडियो बना दी है हमने, जो कि आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ पे जाके आप इस वीडियोस को देख सकते हैं, जो कि काफ़ी हेल्प करने वाली है आपके एग्जाम्स के लिए। अब दोस्तों यहाँ पे जो बात हुई है वो हुई है छत्तीसगढ़ स्टेट की। तो छत्तीसगढ़ जो स्टेट है उसको मैप के थ्रू देख लेते हैं एक बार। तो दोस्तों आपको जो रेड एरिया में दिख रही है ये है छत्तीसगढ़ स्टेट। छत्तीसगढ़ जो है उसकी कैपिटल क्या होती है? तो नया रायपुर जो है ये कैपिटल है छत्तीसगढ़ स्टेट की, जिसको कि अब अटल नगर के नाम से चेंज कर दिया गया है। तो नया रायपुर जो है इसका नाम बदल कर कर दिया गया है अटल नगर। तो ये आपको पता होना चाहिए। अब ये जो स्टेट है ये जो नेशनल बाउंड्री शेयर करती है ये कितनी स्टेट्स के साथ शेयर करती है? तो दोस्तों छत्तीसगढ़ स्टेट जो है ये टोटल छह स्टेट्स हैं जिनसे अपनी बाउंड्री शेयर करती है, जो कि हो जाएँगी, पहली हो जाएगी उत्तर प्रदेश, दूसरी हो जाएगी झारखंड, तीसरी हो जाएगी उड़ीसा, चौथी हो जाएगी तेलंगाना, पांचवा हो जाएगा महाराष्ट्र और छठा हो जाएगा मध्य प्रदेश। तो ये छह स्टेट्स हैं जिनसे कि छत्तीसगढ़ जो है अपनी बाउंड्री शेयर करता है। तो ये आपको पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हमारा, Chamera dam is situated in which among the following states in India. तो चमेरा डैम जो है ये इंडिया की कौन सी स्टेट में लोकेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा हिमाचल प्रदेश। तो दोस्तों हिमाचल प्रदेश जो स्टेट है इंडिया की उसमें लोकेटेड है चमेरा डैम।
अब दोस्तों हिमाचल प्रदेश में कौन कौन से इंपॉर्टेंट डैम्स आते हैं, तो वो हो जाएगा पेंदो डैम, एक होता है चमेरा डैम और एक है नथपा डैम। ये तीन इंपॉर्टेंट डैम्स हैं हिमाचल प्रदेश के। मध्य प्रदेश स्टेट की बात करें तो बरगी डैम, राजघाट डैम और गांधी सागर डैम, ये कुछ इंपॉर्टेंट डैम्स हो गए मध्य प्रदेश स्टेट के। उड़ीसा की बात करी जाए तो जलापुट डैम, हीराकुद डैम और इंद्रावती डैम, ये इंपॉर्टेंट डैम्स हो गए उड़ीसा स्टेट के। जम्मू कश्मीर की बात करी जाए तो Baglihar dam, Uri hydro electric dam और दुमखर हाइड्रो इलेक्ट्रिक डैम, ये कुछ इंपॉर्टेंट डैम्स हो गए जम्मू एंड कश्मीर के। अब दोस्तों डैम्स के ऊपर काफ़ी बार एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो डैम्स जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा आपके एग्जाम के लिए। डैम्स के ऊपर हमने एक सेपरेट वीडियो बना दी है जिसका लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। Who was the architect of Jaipur city? तो दोस्तों जयपुर जो कि कैपिटल है राजस्थान स्टेट की, उसके जो आर्किटेक्ट हैं वो कौन हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा विद्याधर भट्टाचार्य। विद्याधर भट्टाचार्य जो हैं ये आर्किटेक्चर हैं जिन्होंने डिजाइनिंग करी है जयपुर सिटी की। अब दोस्तों जयपुर सिटी जो है इसको यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का जो है ओहदा भी मिल चुका है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। World unite UNESCO world heritage site में गिना जाता है जयपुर पिंक सिटी को, तो ये आपको याद रखना है। तो दोस्तों ये था हमारी वीडियो का आखिरी क्वेश्चन। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और दोस्तों साथ ही बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट अपडेट के लिए। धन्यवाद दोस्तों।